इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत आयरन आपके शरीर में आक्सीजन लेने वाले लाल रक्त कोशिकाओं का उतपादन करने के लिए आवश्यक है। आईसोफर इंजेक्शन आपके डॉक्टर या नस द्वारा एक इंजेक्शन के रूप में दिया जाता है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि आपको कोई अलजिक रियेक्शन तो नहीं है। आप पर पूरी निग्रानी रखी जाएगी। आपका डॉक्टर यह तै करेगा कि आपके अनीमिया के कारण के आधार पर आपको कितनी खुराक की आवश्यक्ता है। यह एक अच्छी तरह से संतुलित आहार खाने में मदद कर सकता है जिसमें पर्याप्त आयरन, विटामिन और खनिज होते हैं। आयरन के अच्छे स्रोतों में मास, अंडे, किश्मिश, ब्रोकोली और लेंटल शामिल हैं। सबसे सामाने साइड इफेक्ट में उल्टी, मिचली आना, गहरे रंग का स्टूल, मल, कब्ज और डायरिया यानी की दस्ट शामिल हैं। इनमें से अधिकान शाम तोर पर थोड़े समय में दूर हो जाते हैं। अगर आपको इनसे परेशानी होती है या ये लंबे समय तक रहते हैं, तो अपने डॉक्टर या नस से बात करें। अगर आपका अनीमिया आयरन की कमी के कारण नहीं हुआ है, तो आपको यह दवा नहीं लेनी चाहिए। इसे लेने से पहले अगर आपको रूमेटोइड अर्थ्राइटिस, अस्थमा या अन्निकोई अलजी, हाई बलड प्रेशा या लिवर से समबंधित कोई समस्या है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। यह आपके उपचार को प्रभावित कर सकता है। यह पता नहीं है कि यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं, तब इस दवा का इस्तिमाल सुरक्षित है या नहीं, इसलिए कृपया अपने डॉक्टर से सलाह लें। रक्त कोशिकाओं और आयरन लेवल की जाँच के लिए सुधार पर निगरानी रखने और साइड इफेक्ट की जाँच के लिए आपके नियमे टेस्ट होंगे। इलाज के दौरान शराब को सीमित करने की सलाह दी जा सकती है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। पर बातो, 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 कर वोल को जाम वैंधा,